एक तरफ तो देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी बच्चों की सिक्षा पर ध्यान देनी की बात करते हैं तो वहीं दूसरी तरफ सरकारी स्कूलों में नन्हे नन्हे बच्चों से स्कूल का सौचाले साफ कराया जाता है ताजा मामला मीरा भाइंदर मनपा छेतर अंतरगत आने वाले कासी मीरा के मासाचा पाड़ा परिसर में मौजूद मनपा के सरकारी मराठी स्कूल नंबर 19 का है जहां मीरा भाइंदर राष्टवादी अलप संख्या के विभाग जिलाद्यक्ष गुलाम नभी फारुकी एक विकलांग बच्चे को विलचेर देने के लिए गये थे उसी दवरान उन्होंने स्कूल के प्रेंसिपल से स्कूल दिखाने की इच्छा जाहिर की जब फारुकी स्कूल के पहले मंजिल पर गए तो पाया की स्कूल के टॉयलेट में स्कूल के छोटे छोटे बच्चे हाथ में जाडू और बड़े वाईपर लेकर सफाई कर रहे हैं तो उन्होंने गोल मोल जबाब दे कर मामले को रफा दफा करने की कोशिस की तो गए थे वहाँ पे मासाचा पाड़ा में MBMC का मराठी की स्कूल है, स्कूल नंबर 19, वहाँ एक दिव्यांग बच्चा था, जो इस्कूल आने के लिए उसे थोड़ा प्राब्लम हो रहा था, तो हम गए थे वीलचेयर गिफ करने के लिए, उसके बाद मैं प्रिंसिपल तो भगवान होता ही है, तो प्रिंसिपल साथ बैठ कर मैंने थोड़ा बात की, आपको और क्या परेशानी है, तो प्रिंसिपल साथ से मैंने रिक्वेस्ट किया, जिसर एक काम करते हैं, यहां तक आए तो आपका स्कूल भी देख लेते हैं, अब स्कूल देख लेते हैं, जब गया वैं सेकेंड फ्लोर पे, तो मैं देखकर शॉक रहे गया, चार साल, पान साल के बच्चे ट्वालेट साथ कर रहें, बच्चे की हाइट छोटी, दो से तीन फिट की, और छेचे फिट का वाइपर लेकर, वो लोग वेट पानी डाल डालके बातरूम साथ कर रहें, सवाल पहला यह उड़ता है, कि वहाँ कोई बड़ा इंसान, कोई टीचर नहीं था, कोई प्यून भी नहीं था, मैं प्रिंसिपल साब से पूछा, वो बोले मुझे नहीं पता है, जिस क्लास्रूम से वो बच्चा निकल के आया था, वहाँ जाकर मेरे टीचर से पूछा, कि टीचर साहिबा, यहां से आपका बच्चा क्लास्रूम से, ट्वालेट नीचे साब कराज आपको पता है, उसने बोला नहीं पता है, और जब थर्ट फ्लोर पे गया तो छोटी-छोटी बच्चियां, चार साल की बच्चियां, जाडू लगा रही है, और शौकिंग बात यह है, कि जब मैं ग्राउन फ्लोर पे आया, तो जो साथ सफाई कर्मचारी है, वो नीचे मस्ट पहल रहा है, तुटकाखा कर, मैं पालिका को आयुक साब को लेटर देने वाला हूँ, अभी आज शाम को वाया मेल भेज़ दूँगा, और सदनन दाते साब को भी मैं कॉपी भेज़ूँगा, काशी मेरा पुलिस टेशन में सीनियर को भी भेज़ूँगा, और मेरा ये मान है कि जो भी उचित कारवाई होती है, सबसे पहला वो प्रिंसिपल को सस्पन किया जाए, और जो भी कानूनी कारवाई उसको पर कारवाई हो, ताकि बाकी स्कूलों के अंदर इस तरह का गलत काम बच्चों के साथ ना हो, अरे बच्चों का भविश, भविश हैं नहीं, कौन अपने बच्चों को वेज़ेगा जो वहाँ भी जाके ट्वालेट साफ करें, वहाँ मैंने उनसे पूछा बोले टीशर की कमी है, वो मान लिया, लेकिन इतनी सारी सुविधा देने के बाद, इतना पैसा महानगर पाली का उस पे खर्च करती है, अभी एक और चीज है, सेनेटरी पैड के नाम पे कितने का कॉन्ट्रेक है, आप लोग अगर जाके वहाँ पूछेंगे बच्चों को, या साथी नी आटवी क्लास की बच्चियों को सेनेटरी पैड मिला क्या, वो भी सच्चा ही सामने आएगी, तो यहाँ पे टेक्स पेयर के पैसे को गलत तरीके से इस्तेमाल करके अपनी जेबे भरी जा रही है, और शाहर को बेवकूब बनाया जा रहा है. सोना जाड़किनगा से ने इपनाया है, आप को ही वह अगए, च्झसबाइ दो है अंपी। आपका ग्रास्पूल्म से बच्चा मीर्चा की अभाल भापनी चाफ कर रहा है Aपको ही बतर the इसे बंच्चा से बच्चा से बच्चा निए बात्रूम साथ कर रहा है। इनका क्या बविश्य बनेगा ए इंसां या जो थे भाइप पूना भाइप नाना करता है। यह ए रियली हम और बड़ी जिश्ट करते हैं। लेकिं पीचर अगर बात्रूम साथ करेगी यह जारू बनाएगी तो भच्चे पर भश्य सो लेगी। मेरा भाहिंदर से क्राइम रिपोर्टर्स टीवी न्यूस की एक रिपोर्ट। प्राइम प्राइम और बात्रूम और बात्रूम क्षब कर दो